Hello guys, welcome back to my videos. बात करेंगे bank nifty के बारे में। आज हमें काफ़ी बढ़िया ट्रेड देखने को मिले, दो ट्रेड हमें देखने को मिले जो 100 पॉइंट से ऊपर के थे एंड एक ट्रेड हमारा मिस आउट हुआ। उसके पीछे का रीज़न था कि मार्केट एक बजे से पहले ही मूवमेंट करके दे दिया, अदरवाइज हम उसको भी कैप्चर ज़रूर कर लेते। तो सबसे पहले टेलीग्राम पे जाएंगे, ट्रेड देखेंगे कि आज के ट्रेड क्या थे, सो that आपको समझ में आ जाए कि आज हमने काम क्या कराया। पहला bank nifty का ट्रेड था, 260 का प्रीमियम था, नौ बज के बीस मिनट पर ट्रेड दिया गया था पुट साइड के लिए, 100 पॉइंट से ऊपर का ब्लास्ट मूव। उसके बाद इसी में री एंट्री कराई, आप देख सकते हैं 260 पे 338 गया और 338 से 380 गया, यानी कि वापस से 40 पॉइंट का इसमें मूव हमें देखने को मिला bank nifty में, और हमारे पहले लेवल जो थे वो मार्केट अचीव किया। उसके बाद nifty में हमारा वॉलेटिलिटी की वजह से पुट साइड में एक एसएल गया, जबकि मार्केट नीचे ही गया, लेकिन हमारा प्रीमियम खा गया, हमारा एसएल ले गया और उसके बाद मार्केट नीचे चला गया। तो एसएल गया है तो वो बताना इंपॉर्टेंट है। bank nifty में उसके बाद एक और ट्रेड बना हमारा, 329 का प्रीमियम था, 440 प्लस जाता है, 100 पॉइंट से ऊपर अगेन हमें देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद हमने ट्रेड नहीं किया। Then एक बजे के बाद थ्री तीन सौ चार का प्रीमियम था, इक्यावन हज़ार तीन सौ का पोर्ट जो जाता है three four three thirty four. Then market वापस रिवर्स आता है और उसका एक बड़ा फॉल अगेन देता है, बट हमारा बड़ा ट्रेड वो नहीं बन पाया because market volatile हो गया और मार्केट साइडवेज हो गया। तो यहाँ पे जल्दी से देख लेते हैं कि मार्केट ने आज कहाँ पे लोगों को कैसे ट्रैप किया, सो that आप लोगों को समझ में आए मार्केट किस तरीके का है और माहौल किस तरीके का, और आपको जानने में इजी हो कि मार्केट रिवर्स कहाँ से किया, मार्केट सपोर्ट कहाँ पे लिया। तो देखो हमारा जो व्यू था वो ये था, ये हमारा सपोर्ट एरिया है, ये हमारा रेजिस्टेंस एरिया है, ये हमारा ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है, ठीक है। पहली ट्रेड हमने क्या ली, पहली ट्रेड हमने ली यहाँ कहीं पे, और हमारा जो टारगेट था वो ये सपोर्ट एरिया था। क्या हम इसमें सक्सेसफुल रहे? जी हाँ, इसमें हम सक्सेसफुल रहे। उसके बाद मार्केट यहाँ से रिवर्सल लेता है, बट मेरा व्यू कॉल साइड नहीं था। और आप देखोगे तो मार्केट क्या करता है, एक ये ग्रीन कैंडल और एक ये रेड कैंडल। यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे सिर्फ लोगों का एसएल काटा गया है। यहाँ पे जो लोग यहाँ पे होल्ड करके बैठे होंगे ना और बड़े टारगेट के लिए, उनका एसएल गया। जो लोग जल्दबाजी में कॉल साइड में गए होंगे उनका भी एसएल गया। Then market में क्या होता है, then market में इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन आता है और यहाँ कहीं पे मैं वापस से ट्रेड देता हूँ और इसमें 100 पॉइंट से ऊपर का प्रीमियम वापस से बढ़ता है। Then market क्या करता है, मार्केट वापस जाता है, रीटेस्ट करता है। लेकिन जब ये फॉल आया, ठीक है, उस टाइम पे वन पी एम नहीं हुआ था। अगर वन पी एम होता तो यहाँ पे मैं ट्रेड देता, लेकिन ये बारह ग्यारह से एक बजे के बीच में हुआ ये फॉल, तो यहाँ पर मैं इसको ट्रेड को नहीं दे पाया। Then वापस से यहाँ पे एक ट्रेड बनवाया जो 30 पॉइंट का ट्रेड आपको देखने को मिला। और उसके बाद आप देखोगे तो मार्केट फुल ऑन क्या है, फुल ऑन साइडवेज मार्केट देखने को मिला है ये वाले एरिया में, ठीक है। तो ये एरिया आपका साइडवेज था, ये एरिया आपका साइडवेज था, ट्रेड आपकी बननी थी, यहाँ पे ट्रेड बननी थी और यहाँ पे ट्रेड बननी थी।
जिसने बनाई होगी बहुत ही बढ़िया, जिसने नहीं बनाई तो वो जाओ टेलीग्राम को ज्वाइन करो और कुछ सीखो और समझो। निफ्टी का जो एसएल गया है वो मैं आपको निफ्टी की वीडियो में समझा दूंगा कि क्यों गया, कैसे गया और उसके पीछे क्या रीज़न था। हमारा व्यू सही था, लेकिन यही होता है कि कभी-कभी व्यू सही होने के बाद भी एसएल आपके चले जाते हैं और वो आपको एक्सेप्ट करना चाहिए और उसके बाद उस ट्रेड से बाहर आना चाहिए, सो that आप नई चीज़ प्लान कर पाओ। अब मार्केट फॉल किया, मार्केट अपने सपोर्ट एरिया पे आया है, ठीक है, यहाँ से मार्केट एक बाउंस मिला था। अब क्या हो सकता है वो मैं आपको बता देता हूँ। नेक्स्ट सपोर्ट एरिया आपके सामने है। मार्केट फॉल करता है अगर कल, लेवल्स इक्यावन हज़ार, ठीक है, राउंड लेवल है, पहले से पता था यहाँ पे सपोर्ट मिल जाएगा। अगर इसको तोड़ता है तो मार्केट में 100 से 150 पॉइंट का फॉल और उसके बाद मार्केट 50 या 500 पे वापस आने का कोशिश करेगा। तो हमें उन लेवल्स के लिए प्लान करना है। उससे क्या हम ज़्यादा सोचेंगे? बिल्कुल भी नहीं। बात करें कॉल साइड जाने की, तो कॉल साइड देखो इतनी वीक बनी हुई है, अप साइड से बार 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 यहाँ पे रिजेक्शन देखने को मिला है। तो हम चाहेंगे इक्यावन हज़ार चार सौ के ऊपर bank nifty थोड़ा सस्टेन करे, उसके बाद ही हम कॉल साइड के लिए प्लान करेंगे। लेकिन जो भी प्लान होगा वो आपको देखने को मिल जाएगा कहाँ पे, टेलीग्राम के ऊपर। तो जाओ जल्दी से टेलीग्राम को ज्वाइन करो। आज के दिन दो हमारी ट्रेड बनी 100 पॉइंट के ऊपर, प्रूफ आपके सामने है, टेलीग्राम पर लिंक है डिस्क्रिप्शन में। तो ये लेवल्स निकलते ही हम प्लान करेंगे पुट साइड में। प्लान किस तरीके से वो आपको कल पता चलेगा जब ट्रेड बनेगा या नहीं बनेगा, ठीक है। तो ये आप एरिया थोड़ा इसको छोड़ के चलो, उसके बाद ही कुछ प्लान करना। मार्केट अगर वापस से कॉल साइड में बाउंस करता है तो मिनिमम ये लेवल्स के टारगेट लेके आप चल सकते हो, और डाउन साइड में ये लेवल्स के टारगेट। तो अच्छे टारगेट अच्छे हैं आपके लिए कॉल साइड में और पुट साइड में, लेकिन depending on the market condition कि किस तरीके से ये टारगेट मिलता है वो आपको कल पता चल जाएगा। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, टेलीग्राम को ज्वाइन करें, कमेंट सेक्शन में जो पूछना है पूछ सकते हो। बाकी बातें निफ्टी के वीडियो में।